चैप्टर नमबर 40 ते हम लोगों ने पढ़ लिया था चैप्टर 41 हम देखने जा रहे हैं वाइल लूप की बारे में है अच्छा हमने लूप पहले पढ़े हैं कौन से लूप पढ़ा था हमने फॉर लूप टीक है टोटल जास्क्रट में तीन तरह के लूप होते हैं किती तर लूप वाइल लूप और एक डूवाइल लूप टीक है अच्छा अब सबसे ज्यादा जो यूजवाने वाला है ना ज्यादा तर जो आपके 90 परसेंट जो सिनेरियो होंगे कैसी होंगे महां पे आपके पास फॉर लूप ही यूज़ होगा टीक है जहां पे वाइल लूप लेकिन ज्यादा बैतर यहां पर उसी तरह का लूप भी यूज़ किया जाया है यहां पर आपके पास एक लूप है जो कि आपने पहले पढ़ा था लूप जिसमें इन्होंने आइस जीरो से उसको इनिशेट करवाया तिरी तक वह चलेगा और उसके बाते हर बार आई को अल पहले इनिशेलाइजेशन दूसरी पंडीशन और तीसरी इंक्रीमेंट ठीक है तो इसी तरीके से अब यह जो इन्ट्रोड्यूस करवा रहे हैं आपको वाइल लूप को ठीक है अच्छा वाइल लूप के अंदर क्या होता है वाइल लूप जो है वह पहले से किसी इनिशेल इनिशेलाइजड वेरियेबल के उपर चल रहा होता है यानि कोई ऐसा वेरियेबल जो के खास तोर पर फॉल लूप के लिए नहीं बनाया जिया ठीक है पहले से इनिशेलाइज था पहले से उसमें कोई वैल्यू बढ़ी दिए और उसके उसके विहाब पर आप उसको चला हो बाद वकात ऐसा होता है जैसे आप कोई अगर आपको कोई लेंग्ट तक कोई काम करवाना है या लेंग्ट से स्टार्ट करना काम को तो वेरियेबल को इनिशेलाइज आपको फिर भी करना पड़ता है लेकिन उसको रखना पड़ता है लेंग्ट के बराबर ठीक है अगर यह किसी array की लेंक्स से उठके आ रही है तो मैं क्या करूंगा पहले वेरियबल आई को बराबर कर दूँँगा किसी की लेंक के ऐसे यह ना उसए डरेडौट लेंक्स के बराबर करूंगा फिर एक एक फिर उसमें जखाऊंगा कि जब तक कंडिशन जो है फिर जीरो से बड़ इसे वेरियेबल है जो कि इनिशलाइज धे लिए ग्ला इकोल टू सीरो इनों ने ऊपर रग दिया और वाइल जो है वाइल के अंदर आप सिर्फ और सिर्फ चंडिशन बताते हो कि यह जो है वह जब कोया है बोच चलता रहेगा अब दếu कनुम के अंदर करते हो ठीक है इनों क्या क्या को पौद खूते हैं maior выступ लेकिन अगरम एपने वाइल के अंदर किना रखे है किंसे और अगल तकर आप है crít है लेकिन अगर आपने वाइल के अंदर नहीं रिखी तो फिर वो लूप कौन सा लूप बन जाएगा इंफाइनाइट लूप बन जाएगा वो क्यों क्यों कि वो चलता रहेगा कंडिशन उसको टू ही मिलती रहेगी है ना फॉर इसेंपल उन्होंने कहा कि आई जो है वो जीरो के बराबर है और उसके बाद इन्होंने चेक छीरों कर देगी तो फिर यह लूप जो है वो चलता रहेगा ती कि और यही चीज़ जो है वापके ब्रॉजर को विधान करते हैं अपने कोई भी एक वेरियबल जो कि आपका पहले से इनिशिलाइज जो चाहता वाइल की उपर कर लो या चाहहे तो कहीं से भी कहले से ऊपर और आपने कहीं पर किया है कोई एरे की लेंग से कुछ भी है आप वहां से उसको देख सकते हो ठीक है को एक्सेंपल मैंने यहां पर वेरियेबल आई इकोस्टू मैंने इसकी वैल्यू रख दी त्री मैं उल्टा लूप चलाना चाना हूं ठीक है तो मैंने यह तर दिया अब म हमारे हर चीज में चलती भी आ जाँस्तु में है इसके अंदर भी हमने ऐसी देखा था ठीक है फूर्ल लूप में भी हमने ऐसे देखी थी टीक है यहीं देख रहा है न हम लोग इसके बादे ब्शी कि उसके ऑदिए प्र रौड़ राइकटं और उसके बाद आजाएगा कं पर अगर मैं condition मनाना चाहा हूं उल्टी तो मैं क्या करूंगा वाइल आई लेस्थ होना चाहिए ग्रेटर देन होना चाहिए यह condition कब चलेगी जब true होगी तब चलेगा यह कब चलेगा जब यह condition true होगी true किस पर आप में होगी अगर आई जो है वह greater than zero चलनी चाहिए इसके अंदा मैं फिल्हाल के लिए लॉट करवार हूं आई को और यहां पर आई इस चल जा अच्छा उसके बाद पिर हमारे पास आरें करता है हर बार कंदिशन देखता है फिर चल хотите काम पिर चलेगा अग्क पहले एक बार चल जाएगा फिर कंदिशन त्रू होगी तो दुबारह और बार चलarten लेंनी चेक वाइल वाइल है उसके उपर एक बहुत अच्छी मीम थी मुझे अगर मिल जाया तो अच्छी बात है आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके समझ मालेगा यह वाइल लूप है और यह डू वाइल लूप है इसके पास लूप चल रहा था कि जब तक एज यानि किनारा ना आ तब तक चलो ठीक है रन का फंक्शन कॉल हुआ हुआ है देख रहो अंदर थोड़ा सा पिक्सिलेट हुआ है लेकिन समझ में आ रहा होगा मेरे खाल से ठीक है तो इसने क्या किया यहां पे इसकी एज वाली कंडिशन जो है यह फॉल्स हो गई और यह रुख गए यहां पे ठीक है लेकिन यहां पे क्या अब यहां पे यहां थो उसके बाद करें करेंका के किनारा आ गये है और यह भागा। वैश्य करता कंडिशन को समझने लिए बासन में आरी यह है वाईल क्या करता है वाईल जो है वाईल लूप वो आपका काम चलाएगा लेकिन पहले कंडिशन को देखेगा पहले कंडिशन को रीड करेगा अगर कंडिशन रीड होगी तो आपका काम चलेगा लेकिन डू वाइल क्या कहता है कि कंडिशन टू या फॉल्स हो एक बार तो चलाना है ठीक है एक बार चलाएंगे उसके बाद के अंदर इन्होंने अपने जो भी काम था वो काम किया और उसके बाद फिर वाइल की कंडिशन यहां पर देखी एक बार देख लेते हैं डू वाइल को भी अधिरेबल आई इकोई टू जीरो कर देते हम हैं पहले डू का बलॉक आएगा डू के साथ आपके पास ब्रेकेट्स आते और फिर वाइल के साथ आपके पास कि क्या होगा कंडिशन चेक होगी डू में काम होगा आपका क्या करना चारा हूं के ब्लू कर दो अधाए यहां पर मैं कंडिशन कुछ अपना चारा हूं कि चली ही न यह लूप चले ही ना, क्या करूं यहां पर ऐसा, अगर i less than zero करतूं तो चलेगा, नहीं चलेगा, यानि i less than zero सही चीज़ है नहीं यहां पर, यानि condition false हो जाएगी ना i less than zero करने से, i is less than zero, आपके हसाब से यह लूप कितनी बार चलना चाहिए, एक बार, बस, सही है, एक ही बार चला, अच्छा, अब अगर मैंने इस लूप को चलाना है, किसी specific condition तक, तो फिर मैं क्या करूँगा, i is greater than three करतूँ, कितनी बार चलेगा यह बताओ, एक बार चलेगा बस, चलो देखते हैं, अब एक बार क्यों चला, condition false है, यह कह रहा है, तो इसका मलता मुझे condition कैसे लगानी पड़ेगी, अब कितनी बार चलेगा, तीन, यानि zero, one, two, three पे नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, यह डू वाइल लूप है, एक बार तो एक्स्ट्रा चलेगा ना, नहीं, तीक है, zero, one, two, three क्यों नहीं चला, तीन पे आने के बार यहां प पहले होगा, condition बाद में चेक होगा, ठीक है, run time उसका भी उतना ही होगा, समझ में आगे है, while do, while do, बक्की बात है, commenting, आपनों को पता है, already के comments किस किस तरीकी के होते हैं, दो तरीके के comments होते हैं, JavaScript के अंदर, पहला होता है, single line comment और दूसरा होता है, multi line comment, single line comment के लिए आप double slash लगा देते हो, और multi line comment के लिए आप start करते हैं, slash steric, और बंद करते हैं, steric slash, ठीक है, अब हमारे पास events हा रहे हैं, ठीक है, events वाला जो काम है ना, अगर यह वाला काम ना हो, तो मतलब एक तरीके से हमारे पास, जो Java script है, वह तरीके से फुजूल हो जाती है, browser में उने लिए अगर हमारे पास events वाला काम ना हो, ठीक है, क्योंकि events ही वो चीज़ है, जिसकी बहाफ पे हम user के किसी action के उपर specific task अपने perform करवा सकते हैं, ठीक है, specific functions को call करवा सकते हैं, ठीक है, कौन सी चीज़ होती है, events, ठीक है, event बहुत सारी तरीके के होते हैं, click के events होते हैं, hover के events होते होवर पता है किसको कहते हैं, ठीक है, बिलकुल इसी तरीके से mouse down के event होता है, mouse up का event होता है, ठीक है, यानि mouse down, mouse up का मतलब यह है, कि जब मैंने mouse वाली जो click है ना, वो दबा दी, तो इसका मतलब क्या है, यह mouse down, और अगर click को मैंने छोड़ दिया, तो यह क्योंसे event है, mouse up, ठ बहुत सारे function होते हैं, drag का function होता है, drop का function होता है, बहुत सारी चीज़ होती है, ठीक है, अक्सर आपने website में drag and drop तो किये यह ना, तो यह सारी चीज़ है, पॉसिबल इस तरीके सोती हैं, कि अगर हमारे पास जो जावस्क्रिप्ट में, जो events होते हैं, बलकि event basically part HTML का हैं, लेक basically पहले आपको वो events define करने पड़ते हैं HTML के अंदर, ठीक है, क्योंकि जायर सी बात है, आपको कोई भी event लगाना है, तो किसी ने किसी element के उपर लगाना पड़ेगा, click का event लग जाए, ठीक है, drag का लग जाए, drop का लग जाए, ठीक है, यह सारी events जो है, hover का लग जाए, यह basically user जो है, वो interact तो आपकी HTML के साथ कर रहा होगा, ऐसे यह ना, तो user जो है, वो अगर click करेगा, तो किसी HTML के element के उपर click करेगा, ठीक है, लेकिन आप उसको watch कर रहे होगे, कि अगर user ने उस HTML के element के उपर click किया है, तो फिर मेरा यह वाला function जो है, यह call हो जाए, सब को समझ में आ लिखा जाता है, जो capital C वाला है, वो गलत है, ठीक है, शायद HTML की वज़ा से चल जाए, लेकिन इसका ठीक तरीका जो है, वो small c है, इन्होंने क्या है, इन्होंने on click equals to लगाया, और on click के अंदर इन्होंने पता है, क्या लिखाव है, जावा स्क्रिप्ट की पार्ट लिखाव है, देख रहो, यह जो alert है, यह जावा स्क्रिप्ट है, ना, on click के अंदर इन्होंने पूरी पूरी जावा स्क्रिप्ट चला दी, ठीक है, अब देखते हैं, यह वाकई में चल भी रहा है, यह यह बस, एक click का बताया है, मैं इसके click करता हूँ, और यह चल गया, अगर यह ज कुछ built-in functions होते हैं, और कुछ हम manual बनाते हैं, ठीक है, अब alerts यह कौन सा function है, built-in, ठीक है, अब अगर built-in function चलना है, तो इसका मादब यह है कि manual function भी इसको चलाना चाहिए, मैं यहाँ पे function मना रहा हूँ, function का मैं नाम रख देता हूँ, test, ठीक है, कुछ parameter ले रहा हूँ, यहाँ पे, उसका नाम रख देता हूँ, well, well का मतलब value, ठीक है, और यहाँ पे मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे फिलहाल के लिए इसको console करवा रहा हूँ, चलना चाहिए, अब अगर चला हूँ, तो चलेगा, call नहीं कर पाया, क्या करूं यहाँ पे, यहाँ पे function का नाम रख के call करा दूं, चलेगा, reload करता हूँ, चल रहा हूँ, ठीक है, तो इस तरीके से आपने क्या किया, आपने click के event को capture कर लिया, अच्छा आपकी book के अंदर और भी बहुत सारे तरीके बताएगा है, यहाँ पे जैसे यहाँ पे इन्होंने जास्क्रप कालन लिखा है, फिर on, पहले यहाँ पे एक variable बनाया, फिर उसी variable को यहाँ पर पास कर दिया, चलेंगे सब कुछ, लेकि यह अच्छा तरीका नहीं है, बहुत से जादे अगर यह bad practice कहलाती है, अब हमारे पहले इन्होंने links के उपर किया था, यानि anchor tag के उपर, अब क्या करेंगे, इन्होंने कहा है, आप यही वाला काम बटन के जरीए भी कर सकते हो, input type equals to button कर लो आप, या button का tag लगा लो, ठीक है, जिस तरही किसे भी चाओ, आपका वाला काम हो जाए वाला event बना रहे थे, anchor का link बना रहे थे, अब वहाँ पर बटन बना लोगे, बटन बनाना सबको आता है, है ना, इसकी detail में जाने की दूरोत नहीं है, विल्कुर उसी तरीके से इन्होंने IMG के tag के उपर भी on click लगाया, ठीक है, on click वाला जो event है, वो आप किसी भी, डिफ प यूजर को पता तो चले कि यहाँ पर मैं click कर सकता हूं, ठीक है, फिर mouse का event आ गया, on mouse ओवर, ठीक है, यहाँ पर भी यह जो capital है, यह small होगा, ठीक है, यह वाली जो इसके अंदर चीज़ें होई है, this.style.color, यह src वगएरा, यह इन्होंने यहाँ पर example के तौर पर बताया व या on mouse over के उपर कहीं भी एक function को call करवाओगे, ठीक है, function के अंदर रहते वे आप सारे काम करो, javascript का काम, javascript की file के अंदर ही अच्छा रखता है, अच्छा on mouse over क्या करेगा, पता है, आपको, कब चलेगा, यह पता है, ठीक है, मैं click नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ मैंने hover किया वहाँ पर और यह चीज वो function कॉल हो रहा है, अच्छा यह बता रहे हैं कि आप event जो है, वो input fields के उपर भी लगा सकते हो, on focus के उपर और बहुत सारी चीज़ें on blur के उपर लगा सकते हो, अच् किसी input के उपर click कर दूँ, इस तरह से कि अगर मैं keyword में कुछ भी लिखूँ तो वो input field के अंदर type होने लगे, ठीक है, तो इसका मंदब ही क्या है, कि वो वाली जो input field है मेरी वो अभी focused में है, ठीक है, और blur का मंदब क्या है, उसी के opposite, अच्छा जी, अब important शीज आ रही है, reading field values, कि आप किसी भी JavaScript का जो क्या कहते है, कोई input है, तो उसकी value को, sorry, HTML का input field होती है, उसकी value को JavaScript में कैसे read कर सकते हो, ठीक है, वो देख लेते हैं, अब इसके तरीके बहुत सारे होते हैं, सबसे पहला तरीका जो है, जो आसान तरीका वो यह है, कि आपने जो fields रखी है, आपने form में रखी, और form में रखने के बाद on submit के उपर आपने को फंक्शन कॉल करवाया, ठीक है, और उसको field की value बता यहां पर यहां पर जो भी value है, वो आपने जावा स्क्रिप्ट के अंदर एक specific चीज होती है, dom, जो कि हम आपने आपके चलने पड़ आने, उसके अंदर एक specific function हो उसको call करवा के आप कोई भी field की ID अगर उसको बता दो तो हो, उसकी पूरी information निकाल के लिए आता है और उस पूरी information के अंदर से आपको फिर उसकी value मिल जाती है, ठीक है, मैं आपको असान तरीकों में करके दिखा दो, for example, मेरे पास यहां पर, यह मैं हटा देता हूँ, यह मैं इसको comment कर दे दो, थोड़ी देर के लिए, मेरे पास यहां पर एक input field, type equals to, text कर देते हैं इसका, ठीक है, और, यहां पर, मेरे पास, एक ID की field हम रख लेते हैं, यहां पर, और मैं इसको कोई भी ID देता हूँ, for example, अभी मैं इसको ID देना चाहरा हूँ, text one के नाम से, ठीक है, अगर मुझे इसकी value get करनी है, तो value get करने के लिए, जायर सी बात है, मुझे function call करवाना पड़ेगा, ठीक है, और function call करवाने के लिए, मुझे function उसका call करवाना पड़ेगा, जब मैं इसमें कोई अपनी value type करना हूँ, इसका मदब यह कि मुझे बटन भ बना लेता हूँ, बटन के on click के उपर मैं क्या कर देता हूँ, मैं यहाँ पर function call करवाता हूँ, चेक value का, ठीक है, इस check value के function को मुझे जायर स्क्रिप के इंदर बनाना भी पड़ेगा, अच्छा, यहां तक तो सब ठीक है, कोई मस्रेवली बात, यहां तक तो सब set है, अगर मैं चेक करना चाहूँ कि मेरा बटन चल रहा है या नहीं चल रहा, तो पता कैसे चलेगा, जब तक मैं लॉग ही नहीं करगा हूँ आपर, इसकी वैल्यो निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, document.getElementById, ठीक है, getElementById का function होता है, जो कि आपको document मिलेगा, document जो आपको globally हर जगा पे available होता है, जाहां script करना है, ठीक है, तो document.getElementById को आप call करोगे, और इसको क्या करोगे, इसको दे दोगे क्या, id, वो id जो के मैंने इस element को दी ठीक है, तो यह क्या करेगा, मुझको वो पूरा का पूरी element की जितनी भी details है, वो सारी की सारी लाके दे देगा और return करेगा, ठीक है, तो इस वजह से मेरे को इसको किसी variable के अंदर रखना जरूरी है, मैं क्या रखूँ है, यहाँ पर text, input equals to, ठीक है, अब सारी की सारी details इस variable के अंदर आ गही है, इस variable के अंदर से अगर मैं चाहूं तो मैं value निकाल सकता हूं, मैं करूँ है, console.log, text input dot, चलना चाहिए, मैं यहाँ पर इसको reload करते हैं, कुछ मैं लिखता हूं यहाँ और चेक करता हूं, तो यहाँ से मुझे इसकी input field की value मिलगी, सही है, थमझ में आया, मैंने input field बनाई यहाँ पर एक input field को एक ID दे दी, बटन बनाया, बटन के on click के ओपर check value का function लगाया, check value का function क्या करता है, जब भी इसके ओपर click होगा, यह document dot get element by ID करेगा, अच्छा get element by ID क्या करेगा, मैं बताता हूं पर इससे, यह जो भी आपने ID इसको यहाँ पर pass किये as a parameter, ठीक है, यह क्या करेगा, इस ID को पूरे HTML के अंदर ढूंडेगा, जिस element के ओपर भी उसको यह ID मिल गई, उस पूरे element की details उठाकर लेकर आ जाएगा, और आपको return कर देगा, इस वजह से फिर मैंने क्या क्या उसको एक variable के अंदर डलवा लिया, इस variable के अंदर बहुत चीज़े पढ़ी होती है, जिन में से value एक चीज़ होती है, ठीक है, तो मैंने dot value करके उसकी value निकाले, clear है, value यहां से हटा देना, और देखना है, इसमें क्या क्या चीज़े आ रही है, ठीक है, सारी print हो जाएंगी, करके दिखा रहे हैं, यहां पर आपको यह field मिलिए, पू एक चीज़ होती है, ठीक है, ठीक है, यह सारी चीज़े इसके अंदर है, accept access की align, बहुत सारी values हैं इसके अंदर, ठीक है, इसी में से एक जो है, वह आपको इसके child भी मिल जाएंगे, child notes, children, ठीक है, children, इसके हैं नहीं, इसलिए empty है रहे हैं, यहां पर class list, class name, data set, यहीं मैंसे, यह देखो, इसके उपर ID लगी हुए, text1 की ID भी आ रही है, minimum length इसके कुछ है लगी भी यह नहीं है, max है, min है, ठीक है, इन बहुत सारी चीज़ों में आपको नीचे जाके value भी मिल जाएगी, यह आभी value, इस चीज़ को हम कहते है, debugger points, क्या कहते है, debugger points क्या होते है, basically, हमारी coding के अंदर, ठीक है, जब भी हमारे पास किसी भी तरह के मस्लियार होते है, ठीक है, कोई भी coding के अंदर issue आ रहा है, उसको हम कहते है, bugs, क्या कहते है, बग्स, ठीक है? अब बग्स को निकालने वाले जो प्रोसेस उसको हम कहते हैं डी बग. ठीक है? डी बग कैसे होता है, डी बग के अन्दर आपको एक एक चीज को अपनी ही चीज को बैठ के अनालिस करना पद आप था उसका. ठीक है? तो आपको देखना पड़ेगा कि कहां पे गलती हो रही है ठीक है क्योंकि 5 प्लस 5 15 तो होता नहीं है फिर आप क्या करते हो फिर आप या तो अपने कोड में जाओ यहां पे एक-एक करके बैटके अपनी ही लाइन को बढ़ा हो दुबारा से ठीक है कि आपने कहां पे कौन सी पलती करती है और दूसरा तरीका यह होता है कि जहां पे चल रहा है ब्रॉजर में आप वही पे देख सकते हो कि कौन सी चीज कैसे चल रही है रन टाइम पे एक-एक लाइन के उपर कौन से वेरियबल में कौन सी वैल्यू थी आप वह भी चेक कर सकते हो कैसे डिबगिंग प लो फिर वह आगे चले ठीक है कैसे देखते हैं यहां पर में किया सोर्सिस के अंदर मेरे पास पूरी की पूरी फाइल आ गई मेरी जो मैंने अब्रोड जैस की रखी भी ठीक है अगर आपके पास यह वाली फाइल नहीं आ रही हो तो कोई मस्रे वाली बात नहीं है आप जो अब्स सीरा आपकी फइल करना देगा आपने इंटर करना है वो फाइल आपकी आपकी यहां पर अपन कर सकते हो अभी मेरे पास सिर्फ एक ही फाइल ओपन धी एपर जैसली टीए अब मैं फ्रेसेंपल यहां पे मेरे पास कोई जो वैल्यू आ रही थी है वह जहां पर नमबर लिखे वा रहे होते हैं आपकी लाइन नमबर वहां पर मैं क्लिक कर दूँगा यह पॉइंट यहां पर डिबगिंग पॉइंट इसको क्या कहते हैं डिबगिंग पॉइंट अब मैं क्या करूंगा अब मैं कोई ऐसा काम करूंगा कि उससे यह स्क्रिप्ट द वाली लैन चलेगी जब वाली लैन चलेगी तो वह ऍालत धैकर रूक जाएगा अगर फंदर नहीं रख्त हा में तो हम सिंक्प्लि इंबारोड करें रिलोड और प्योगता तो चलेगी आ उस टाइम पर महां पर आजाएगा अगर function के अंदर होगा तो फिर री लोड गाम नहीं करेगा क्यूंकि वह function के अंदर वाला part उसी वक्ट चलेगा function अब function यह वाला चैक वेल्यू को function मैं कैसे कॉल करवा सकता हूं बटन पर क्लिक करके मैंने बटन पर क्लिक करवाया इसने का पॉज्डिन डिबगर यानि डिबगर के अंदर पॉज हो गया है आपकी स्क्रिप्ट जो है वो रुक गई है अब यहां पर यहां पर यहां पर इसको हाइलाइट कर रहा है इस लाइन को मैं यहां पर आके इसको सिर्फ हवर करूंगा यह मुझे पूरी वैल्यूस के अंदर दिखा रहा है कि वैल्यू के अंदर आपके क्या वैल्यू रखी हुए अब आप बोलोगे कि सर यहां पर कॉंसोल डॉट लॉट भी हो सकता है और भी बहुत सारी चीज़ें हमें वैल्यू देखने हैं तो हम कॉंसोल डॉट कर लेंग लगा है आप 10 की 10 जगह पे बैट के कॉंसोल डॉट लॉट लॉट लगा होगे फिर जब वह मस्क्राइब हो जाएगा बैट के 10 की 10 जगह पे कॉंसोल डॉट लॉट लॉट रिमूव करोगे कितना टाइम जाया होगा उससे बैतर यह नहीं कि मैं यहां पे एक पॉइंट लगा लूँ सिंपल सा वैल्यू मुझे यही पता चल जाएगी ठीक है तो यहां पर मैंने जब हवार किया तो यह मुझे सारी वैल्यू दिखाने लग लग जिया ठीक है इसके अंदर और भी बहुत सारी चीज़ होती है अगर मैं यहां सेंसको कर दूँ तो यह क्या करेगा यह क्या करन कर फून्क्शन झाल है नंना или कोई क्या करता है उस फॉंक्शन पर यहां सब ठीक है और यहां जो वाला बटन इससे क्या इससे ये रिज्यूम हो जाएगा इसक्रिप्ट जो है वो यहीं से आगे चल बड़ेगी ठीक है अगर मैंने कहीं और डिबगिंग पॉइंट लगाया वाए तो वहां जाके रुकेगा वनना फिर ये रिज्यूम हो जाएगा ठीक है और कहीं लगा वानी जा इस लिए कर रहे होग ये कोई भी बीकाम कर रहे होगए डिबगिंग पॉइंट आपके बहुत काम बेदियूएख राया है अच्छा अच्छा सैटिंग फिल्ड वेल्यूस को स्यट किस तरीके से कर सकते हो एँ कर वैल्यू को set करने का बहुत असा तरीकशी जैसे आपने डॉक्टortic ग्रेट किये ना गर्मी को स्काल करके कोई भी काम कर दो गई से नियाहां पे मेरे पास या जून है, वेल्क कि एक वाहल जो κάम करता हूं का करता हो एक और फंक्शन मना लेता है इसको कर देता हूं सेट वैल्यू अब मैं कॉंसोर डॉट लॉट की जगा पता है क्या गरूंगा टेक्स्ट इंपुट डॉट वैल्यू इकोल्स टू फॉर इसेंपल जब भी यह फॉंक्शन के लिक हो तो मैंने यहां पर वैल्यू रख दे रही है है इसको कॉल करने के लिए मैं यहां पर एक और फंक्शन बना रहा हूं और यहां पर इसका नाम रख देता हूं सैट और यहां पर यहां पर आजाता हूं सैट करता हूं ठीक है वैल्यू आ गई जास्क्रिप्ट के तरहीं आप वैल्यू गैट भी करवा सकते हो किसी भी इंपूट में वैल्यू सैट भी करवा सकते हैं बात क्लियर है भाई